सभी को नमस्कार जी। बच्चों, शुभाशीष। आज हम शुरू कर रहे हैं कक्षा बारह की Bhartiya Arthvyavastha का विकास नामक किताब का तीसरा चैप्टर unit 6 का। तीसरे चैप्टर का नाम क्या है? इकोनॉमिक रिफॉर्म्स सिंस 1991, अर्थात हिंदी में बात करें तो 1991 से आर्थिक सुधार। 1991 में नई आर्थिक नीति आई जिसको हम कहते हैं NEP, new economic policy. इस पॉलिसी के आधार स्तंभ उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, अभी बात करेंगे इसके बारे में। इस चैप्टर को पढ़ते समय बेटा जी हम एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि जो सेकंड लेसन हमने पढ़ा था उस सेकंड लेसन में 1950 से लेकर 1990 तक की हमने आर्थिक नीतियाँ पढ़ी थी। भारत की अर्थव्यवस्था 1950 से 1990 तक कैसे कैसे आगे बढ़ी, क्या-क्या बातें हुई। 1956 में NEP, सॉरी, 1956 में, अ, आर्थिक नीति आई थी। उस आर्थिक नीति के क्या-क्या बिंदु थे वो सब हमने पढ़े थे। इस चैप्टर को पढ़ते समय साथ-साथ में उस चैप्टर से हम कंपेयर करेंगे, उससे तुलना करते रहेंगे, उसको इससे उस चैप्टर का भी रिवीजन हो जाएगा और ये चैप्टर भी हमें अच्छे से समझ आएगा। हम चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, रटने की कोशिश बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि समझने के बाद चीज़ों को याद करना, एक्सप्रेस करना आसान होता है। तो आज हम चैप्टर शुरू कर रहे हैं, unit 6 का चैप्टर है ये सीबीएसई में। कौन सी यूनिट? unit 6। उस चैप्टर में, अ, 6 यूनिट में थर्ड चैप्टर है 1991 से आर्थिक सुधार, नई आर्थिक नीति। 1950 से 90 तक क्या व्यवस्था रही, पहले थोड़ा सा उसके बारे में जो हमने पिछले लेक्चर में बात करी थी उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे कि हमने वहाँ देखा था कि स्वतंत्रता के समय भारत ने मिश्रित आर्थिक प्रणाली को अपनाया था। मिश्रित अर्थव्यवस्था कौन सी अर्थव्यवस्था होती है? जिसमें निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों मिलकर काम करते हैं। लेकिन हमने वास्तविकता में हमारी अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र का आधिपत्य रहा था। हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि सार्वजनिक क्षेत्र की अग्रणीय भूमिका थी और निजी क्षेत्र की सहायक की भूमिका थी। और इस, अ, 1956 की आर्थिक नीति में निजी क्षेत्र की उपेक्षा की गई।
निजी क्षेत्र को गौण माना गया, अर्थात ये केवल सहायक की भूमिका में रहेगा, अर्थव्यवस्था के विकास की ज़िम्मेदारी सार्वजनिक क्षेत्र की थी। लगभग चार दशक तक 1950 से शुरू होकर 1990 तक सार्वजनिक क्षेत्र का आधिपत्य रहा और इस आधिपत्य ने विभिन्न नियमों और कानूनों की स्थापना की। बहुत सारे नियम कानून बने। इसे, उस आर्थिक नीति 1956 वाली आर्थिक नीति में एक शब्द हमने कॉमन रूप से उसको कहा था एल क्यू पी, याद है आपको? L means licence, quota, permit. तो वो आर्थिक नीति को हम कह सकते हैं कि लाइसेंस कोटा परमिट की नीति थी। निजी क्षेत्रों पर लाइसेंस का, कोटे का, परमिट का बहुत सारे आप कह सकते हैं नियंत्रण लगाए गए, विभिन्न प्रकार के नियम कानून बने जिससे निजी क्षेत्र को कंट्रोल किया जा सके, नियंत्रित रखा जा सके। सार्वजनिक क्षेत्रों को ज़्यादा छूट दी गई, उनका आधिपत्य रहा। अब इन नियम और कानूनों के कारण भारत की समृद्धि और विकास की प्रक्रिया बाधित हो गई। क्यों बाधित हुई, अभी बात करेंगे हम। क्या कारण रहे, नीचे कारण की बात करेंगे, निम्न कारण थे। तो इन चार दशकों में अर्थात 1990 तक आते आते भारत की आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई। अर्थव्यवस्था बजाय बढ़िया होने के, सुधरने के बिगड़ गई, अर्थव्यवस्था खराब हो गई। उसके क्या कारण थे, पहले हम कारणों पे एक नज़र डालेंगे। पहला कारण, सार्वजनिक क्षेत्रों का खराब प्रदर्शन। जो सार्वजनिक क्षेत्र थे, जो सरकारी उद्यम थे, सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब जो सरकारी उद्यम थे, समय के साथ कुछ उद्यमों को छोड़कर अन्य सार्वजनिक उद्यमों का प्रदर्शन निराशाजनक रहा। क्यों रहा निराशाजनक? निराशाजनक रहने का पहले अर्थ समझें हम। निराशाजनक प्रदर्शन रहने का अर्थ है कि कोई भी उद्यम यदि सरकार लगाती है या निजी क्षेत्र लगाता है, उस उद्यम का प्रदर्शन कैसा होना चाहिए? ज़्यादा अधिक से अधिक वस्तुएँ या सेवाएँ जो भी वो उत्पादन कर रहा है उनका उत्पादन करे, वो उद्योग लाभ में चले, प्रॉफिट हो, लोगों को गुणवत्तापूर्ण और सस्ती वस्तुएँ मिलें, ये एक उद्यम का उद्देश्य होता है। लेकिन सार्वजनिक उद्यमों में भ्रष्टाचार और नकारेपन का बोलबाला होने से बड़ी संख्या में सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम भारी घाटे में चलने लगे। अब ये सरकारी उद्यम थे, जब ये घाटे में चल रहे हैं तो इनका घाटा कौन भरेगा, कौन पूर्ति करेगा? सरकार। अब सरकार के बजट में, सरकार के राजस्व पर इनके घाटे का भार बढ़ने लगा, जिससे उनमें सुधार की आवश्यकता महसूस की गई। ये सोचा गया कि भाई यार कब तक घाटा उठाएँगे हम, इनमें कुछ सुधार किया जाए। दूसरा कारण आर्थिक स्थिति खराब होने का भुगतान संतुलन में घाटा। भुगतान संतुलन क्या होता है पहले वो समझते हैं।
भुगतान संतुलन ये होता है कि हम विदेशों से कुछ चीज़ों का आयात करते हैं, कुछ चीज़ों को विदेशों में निर्यात करते हैं। तो वस्तुओं और सेवाओं के आयात जब हम करते हैं तो हमें विदेशी मुद्रा में धन दूसरे देशों को देना पड़ता है, और जब हम दूसरे देशों को वस्तुएं और सेवाएँ निर्यात करते हैं तो उस निर्यात के कारण हमें विदेशों से विदेशी मुद्रा मिलती है। अब घाटा कब उत्पन्न होता है? घाटा उस स्थिति में उत्पन्न होता है कि हम आयात तो ज़्यादा कर रहे हैं और निर्यात कम कर रहे हैं। आयात ज़्यादा होने से क्या होगा, विदेशी मुद्रा हमारी विदेशों में जा ज़्यादा रही है और निर्यात के कारण विदेशी मुद्रा की प्राप्ति कम हो रही है, इसके कारण घाटा होता है। तो भुगतान संतुलन का घाटा कब उत्पन्न होता है? जब आयातों के लिए किए गए विदेशी भुगतान, क्योंकि आयात के लिए हमें विदेशी मुद्रा का भुगतान करना पड़ता है, निर्यातों से विदेशी प्राप्तियों की तुलना में अधिक होते हैं। भुगतान ज़्यादा करने पड़ रहे हैं और प्राप्तियां निर्यात के कारण जो हमें विदेशी मुद्रा प्राप्त हो रही है वो कम है, तो हमारा भुगतान संतुलन माइनस में चला जाता है, जिसको हम कहते हैं भुगतान संतुलन घाटा। भारी, अब ये क्यों हुआ? भारी प्रशुल्क लगाने और कोटा निर्धारित करने के बावजूद आयातों में तेजी से वृद्धि हुई। आपने दूसरे चैप्टर में पढ़ा था कि बाहर से एक आयात प्रतिस्थापन नीति की बात करी थी हमने। आयात प्रतिस्थापन नीति क्या है कि बाहर से जिन वस्तुओं और सेवाओं का हम आयात करते हैं उनका आयात कम से कम किया जाए, उसके बजाय उन वस्तुओं और सेवाओं को देश में ही उत्पन्न किया जाए, बाजार में देश स्वदेशी वस्तुओं की पूर्ति की जाए। तो इसी कारण कि आयात कम हो, इसके लिए हमने भारी प्रशुल्क लगा दिए कि बाहर से आने वाले सामान पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया, कोटा निर्धारित कर दिया कि भाई इससे ज़्यादा सामान बाहर से नहीं आएगा। लेकिन इसके बावजूद भी आयातों में हमारी तेज़ी से वृद्धि हुई। क्या कारण रहा? फिर भी क्यों वृद्धि हुई? क्योंकि भारतीय सामान गुणवत्तापूर्वक नहीं था, या फिर कुछ चीज़ें ऐसी थी जैसे specially petroleum products, diesel, petrol, Mobil oil, ये चीज़ें हमारे देश में उत्पन्न बहुत कम होती हैं, हमारी खपत के सामने नगण्य उत्पन्न होती हैं, ये हमें खाड़ी देशों से मंगानी पड़ती हैं। और जैसे जैसे ट्रैफिक बढ़ता गया, वाहन देश में बढ़ते गए, टेक्नोलॉजी बढ़ती गई, कृषि में यंत्र बढ़ते गए, ट्रैक्टर वगैरह, इसके कारण हमारी पेट्रोल और डीजल की मांग बढ़ती गई और इस मांग को पूरा करने के लिए हमें इसे आयात हमें बढ़ाते रहे हम।
तो आयात तो फिर भी तेजी से बढ़े। दूसरी तरफ निर्यात के साथ क्या हुआ? अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अधिक लागत तथा निम्न गुणवत्ता के कारण निर्यात बहुत धीमी, निर्यात में बहुत धीमी वृद्धि हुई, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में वस्तुएं काफ़ी भारत की बनी वस्तुओं की अपेक्षा अधिक गुणवत्तापूर्ण थी और सस्ती थी। मीन्स विदेश में मान लीजिए कोई आदमी अमेरिका में बैठा है, हम उसको भारत से घड़ी देना चाहते हैं तो उससे अच्छी घड़ी कम पैसों में घड़ी उसको दूसरे देशों से मिल रही थी या अमेरिका से ही मिल रही थी, अपने देश से ही। उसने हमारी सामान को लेना कम पसंद किया, तो हमारे निर्यात में वृद्धि बहुत धीमी हुई। निर्यात में वृद्धि धीमी होने का अर्थ क्या हुआ कि पैसा विदेशी मुद्रा हमें कम मिली। आयात में वृद्धि होने का मतलब क्या हुआ कि विदेशी मुद्रा हमें खर्च ज़्यादा करनी पड़ी, जिसके कारण भुगतान संतुलन का घाटा उत्पन्न हुआ। तीसरी चीज, स्फीतिक दबाव। स्फीतिक दबाव पहले हम समझेंगे। स्फीतिक दबाव का अर्थ, स्फीति का अर्थ है इस के वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों का बढ़ते जाना। कई तरह से इस चीज़ को हम समझेंगे क्योंकि ये अर्थव्यवस्था का आधार है। बहुत बार ये शब्द इस्तेमाल होगा जगह जगह, तो इसलिए आप ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। इसको हम कहते हैं सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि होना। इसको कह सकते हैं, मोटी भाषा में आप बात करें तो कह सकते हैं महंगाई का बढ़ना। Economics की भाषा में बात करें, अर्थशास्त्र की भाषा में बात करें तो हम इसको कह सकते हैं हमारे मुद्रा की खरीद क्षमता का कम हो जाना। एक एग्जाम्पल से हम इस चीज़ को समझते हैं। मान लीजिए चीनी चालीस रुपये किलो है, अब महंगाई बढ़ती है, चीनी चालीस से पचास हो गई। चीनी की कीमत कितनी थी? चालीस रुपये किलो। अब कितनी हो गई बेटा? पचास रुपये किलो। इसको हम कहेंगे कहेंगे कि महंगाई बढ़ गई, भाई चीज़ें महंगी हो गई। एक एग्जाम्पल लिया है केवल हमने फ़िलहाल चीनी का। दूसरा, मैंने इसको सामान्य कीमत स्तर में सतत वृद्धि भी कह सकते हैं कि भाई कीमतों में वृद्धि हो गई। इसको महंगाई बढ़ना भी कह सकते हैं। एक मैंने अभी आपको सेंटेंस यूज किया था कि मुद्रा की खरीद क्षमता का कम हो जाना। कैसे खरीद क्षमता कम हुई? मान लीजिए किसी व्यक्ति के पास सौ रुपये हैं, सौ रुपये की खरीद क्षमता पहले पिछले साल जब चीनी चालीस रुपये किलो थी, कितनी चीनी खरीदेगा वो? ढाई किलो चीनी। सौ रुपये में कितनी चीनी खरीद सकता है? सौ रुपये की खरीद क्षमता कितनी है? ढाई किलो की। अब कितनी हो गई बेटा? दो किलो की। अर्थात रुपए वही सौ हैं, पिछले साल उनकी खरीद क्षमता ढाई किलो चीनी की थी, अब केवल दो किलो चीनी की खरीद क्षमता रह गई। इसलिए हम कहते हैं कि मुद्रा की खरीद क्षमता कम हो गई।
मुद्रा थी हमारी सौ रुपये, उसका वो पहले ढाई किलो चीनी खरीदती थी, वही सौ रुपये अब कितनी चीनी खरीद रहे हैं? दो किलो। तो इसको हम कहते हैं मुद्रा की खरीद क्षमता कम हो गई। तो तीसरा कारण स्फीतिक दबाव, अर्थात आप शॉर्ट में समझना चाहें तो कीमत स्तर में वृद्धि हो रही थी, मुद्रा की खरीद क्षमता कम हो रही थी और महँगाई बढ़ रही थी। सामान्य भाषा में समझने के लिए आप ये कह सकते हैं। अब ये क्यों हो रहा था? क्योंकि देश में आवश्यक वस्तुओं का अभाव था, वस्तुएँ कम हैं तो कीमतें बढ़ेंगी। जितनी मांग है उससे ज़्यादा, उससे कम पूर्ति हो रही है, अर्थात पूर्ति कम हो रही है, मांग ज़्यादा है तो कीमतें बढ़ जाएँगी। और मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि हो रही थी, सरकार नोट ज़्यादा छाप रही थी, तो इन दोनों को कारणों के कारण स्फीतिक दबाव बना। किसी दिन बात करेंगे या आपको एक होमवर्क देता हूँ कि जैसे आजकल कोरोना चल रहा है, लोगों को रोजगार ख़त्म हो गए, लोगों की आय कम हो गई, तो एक सामान्य सी बात उठती है दिमाग में कि आपके भी शायद दिमाग में आई हो ये बात कि भाई जब आय कम हो गई तो सरकार ऐसा क्यों नहीं करती, भाई नोट छापने की मशीन तो सरकार के पास ही है, बहुत सारे नोट छाप ले सरकार और वो नोट लोगों को बांट दे, लोगों की आय बढ़ जाएगी। तो इतना आसान सा एक सॉल्यूशन होते हुए भी सरकार ऐसा क्यों नहीं करती? बहुत सारे लोगों को लगा दे, बहुत सारे नोट छाप दे, मजदूरों को वैसे ही बांट दे जैसे आजकल राशन बट रहा है, और राशन के साथ साथ दस दस बीस बीस हजार रुपये भी बांट दे। ऐसा सरकार क्यों नहीं करती भाई? तो उसका कारण है कि यदि मुद्रा की पूर्ति सरकार बढ़ा देगी, छाप देगी नोट, तो उस स्थिति में निश्चित रूप से मुद्रा स्फीतिक दबाव बनेगा और मुद्रा की खरीद क्षमता कम हो जाएगी, महँगाई बढ़ जाएगी। कभी, क्योंकि अभी हमारा टॉपिक दूसरा चल रहा है, कभी डिटेल में इस पे बात करेंगे। फिलहाल आप सोचिएगा कि ऐसा सरकार क्यों नहीं करती, क्या प्रभाव पड़ेंगे, या ऐसा कर देगी तो क्या होगा। तो ये चीज़ें आप सोचिएगा, ये एक तरह का आपका होमवर्क हो गया। चलिए नेक्स्ट, हम बात कर रहे थे 1990 में भारत की आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई। उसके तीन कारण हमने पढ़ लिए थे। पहला कारण सार्वजनिक क्षेत्रों का खराब प्रदर्शन, दूसरा कारण भुगतान संतुलन में घाटा, तीसरा कारण स्फीतिक दबाव। चौथे कारण की बात करें, विदेशी विनिमय कोषों में कमी।
क्योंकि हमने अभी दूसरा कारण पढ़ा था भुगतान संतुलन में घाटा, कि हम विदेशी मुद्रा खर्च ज़्यादा कर रहे थे, कमा कम रहे थे, तो विदेशी विनिमय मीन्स जो विदेशी मुद्रा है उनके कोष जो हमारे भंडार थे उनमें कमी हो गई। और कमी होते होते इतनी कम हो गई कि हमारे पास इक्यानवे तक आते आते केवल दो सप्ताह के आयातों का भुगतान किया जा सकता था, इतना ही पैसा बचा कि हम दो सप्ताह और आयात कर सकते थे, इतना ही पैसा बचा। उसके बाद हमारे पास पैसा रहा, पैसा ख़त्म हो जाता, हम कोई आयात नहीं कर पाते। जब हमारे पास पैसा कम होता है तो हम क्या करते हैं, आपके घर में मान लीजिए आय कम है किसी महीने और खर्चा ज़्यादा हो गया और आपके पास पैसा रहा नहीं, आपका कोष ख़त्म हो गया, तो आप क्या करते हैं, उधार लेते हैं। <clears throat> अब विदेशी मुद्रा कहाँ से मिलेगी? अंतर्राष्ट्रीय उधारदाताओं से। तो उधारदाताओं से भी हम पैसा पहले लेते रहे थे, और उधारदाता जब आप उधार लेते हैं पैसा तो ब्याज देना पड़ेगा। जब देश ने उधार अंतर्राष्ट्रीय उधारदाताओं से पैसा ले रखा था तो उसका ब्याज भी देना था। ब्याज भी कौन सी मुद्रा में देना है? विदेशी मुद्रा में। तो इतना भी पैसा नहीं बचा कि हम जो पैसा पहले उधार ले रखा था उसका ब्याज भी दे सकें। अब जब सामने वाले को ये दिख रहा है कि भाई मेरा तो ब्याज भी नहीं दे पा रहे, तो वो आगे उधार देगा? नहीं देगा। तो <clears throat> विदेशी विनिमय कोष बहुत कम हो गए और अंतर्राष्ट्रीय उधारदाताओं ने उधार देने में हाथ अपना सिकोड़ लिया, उधार देने में नानुकर करने लगे। पांचवा कारण, ऋणों का भारी बोझ। जब जब देश को जरूरत पड़ी, अंतर्राष्ट्रीय आप कह सकते हैं कि विदेशी मुद्रा कोष कम हुए या हमारे देश में मुद्रा सरकार को कर्ज लेने की ज़रूरत पड़ी, ऋण लेने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम घाटे में चल रहे थे, सरकार में आप कह सकते हैं रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार था, खर्चे ज़्यादा थे, कमाई कम थी, तो सरकार घाटे में चलने लगी। अब उस घाटे को पूरा कहाँ से करेगी? सरकार ने क्या किया कि सरकार को बैंक को जनता और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं से उधार लेना पड़ा। सरकार लगातार उधार लेके अपना काम चलाती रही। उधार किस किस से लिया? बैंकों से लिया, जनता से लिया, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं से विदेशी मुद्रा उधार लेके काम चलाती रही, जिसके कारण सरकार पर भारी कर्ज हो गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सरकार के खर्चे उसकी आय से अधिक थे। छठा कारण, <coughs> अकुशल प्रबंधन, मैनेजमेंट।
देखभाल कैसी रही? अकुशल रही। अकुशल का अर्थ है कि ठीक ठाक मैनेजमेंट नहीं रहा। सामान्य प्रशासन चलाने, सामान्य प्रशासन समझते हो, कोर्ट कचहरी, पुलिस, थाना, इन सबको चलाने के लिए सरकार को पैसा चाहिए। ये प्रशासन होता है जिससे भारत में कानून व्यवस्था लागू रहे, सबको न्याय मिलता रहे, सबको सुविधाएं मिलती रहें। तो सरकार सामान्य प्रशासन चलाने और विभिन्न नीतियों के क्रियान्वयन के लिए, नीतियां जैसे सरकार ने नीति बनाई कि भाई इतनी सड़कें बनानी हैं, इतने पुल बनाने हैं, रेलवे रेलवे में इतनी लाइनें बिछानी हैं या इतनी ट्रेन और ज़्यादा चलानी है इस वर्ष, या बिजली का उत्पादन बढ़ाना है, इन सब के लिए सरकार को पैसा चाहिए। ये पैसा आता कहाँ से है सरकार के पास? सरकार कर लेती है जनता से और सार्वजनिक उद्यमों से आय होती है। जो सरकार की फैक्ट्रियां हैं, उद्यम हैं, उनसे यदि वो प्रॉफिट में चलेंगे तो उनसे इनकम होगी या टैक्स लेगी। यही सरकार का अपना कह सकते हैं <clears throat> आय के साधन है। <clears throat> तो सामान्य प्रशासन चलाने और विभिन्न नीतियों के क्रियान्वयन के लिए सरकार करों और सार्वजनिक उद्यमों से आय आदि के माध्यम से फंड एकत्रित करती है। जब यह व्यय से कम हो, जो उसने सरकार ने फंड एकत्रित किए हैं उससे ज़्यादा खर्चा हो सरकार का, तो उस स्थिति में सरकार बैंकों, जन सामान्य मीन्स जनता और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं से उधार लेने के लिए बाध्य हो जाती है, ज़रूरी हो जाता है। ये हमने ये इसमें भी पढ़ा था, ये वित्तीय संस्थाओं से उधार लेना पड़ता है, बैंकों से, जनता से। तो Bhartiya Arthvyavastha के अकुशल प्रबंधन के कारण वित्तीय संकट उत्पन्न हो गया, पैसे का संकट खड़ा हो गया सरकार के सामने, क्योंकि प्रबंधन कैसा था, अकुशल था, ठीक से काम नहीं चल रहा था, मितव्ययता से सरकारी कर्मचारी काम नहीं कर रहे थे, भ्रष्टाचार था, नकारापन था, तो सरकारी व्यय उसके राजस्व आय से इतने बढ़ गए कि राजकोष पर भार बन गए। इन संकटों से निपटने के लिए सरकार की आर्थिक स्थिति खराब हो गई। दो सप्ताह से ज़्यादा का आयात करने का पैसा नहीं रहा, जो विदेश से उधार ले रखा था उनका ब्याज देने की क्षमता नहीं रही, सरकार कर्जदार हो गई। तो इन सारे संकटों से निपटने के लिए फिर हमें कर्जा चाहिए। अब उस कर्जा किससे मिलेगा? कर्जा मिलेगा आईबीआरडी और आईएमएफ। इनसे सरकार ने कर्जा या आ, कह सकते हैं सरकार ने इनसे ऋण मांगा।
अब ये इन्होंने पहले भी ऋण दे रखा था, इनको ब्याज भी मिलने की नहीं, नहीं दिखाई दे रहा था कि हमारा ऋण मूल मूल धन तो लौटाने की बात बहुत दूर की है, ये तो ब्याज भी नहीं दे पा रहे। तो इसलिए इन्होंने भारत से कुछ उदारता बरतने को कहा, अर्थात कुछ शर्तें रखी। आप अभी फ़िलहाल ये समझिए कि शर्तें रख दी कि भाई ये ये काम करोगे तुम तो हम आगे पैसा देंगे, वरना पैसा नहीं देंगे। पहले इन दोनों संस्थाओं के बारे में थोड़ा सा हम डिटेल पढ़ते हैं, समझ लेते हैं कि दोनों संस्थाएँ कौन कौन सी थी। पहली संस्था मैंने बताई आपको I B R D, full form है इसकी International Bank of Reconstruction and Development, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, जो विभिन्न देशों को लोन देता है। आजकल इसको हम कहते हैं विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक, ये नाम आपने सुना होगा वर्ल्ड बैंक का। इसकी स्थापना हुई थी 1944 में। बेटा एक नंबर में इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि आई बी आर डी का पूरा नाम क्या है, वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो इन चीज़ों को हम थोड़ा सा गौर से देखते हुए चलेंगे। I am F अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो इन दोनों संस्थाओं ने पैसा देने के लिए तो हाँ भर ली, लेकिन साथ में कुछ शर्तें रखी कि ये शर्त आप मानोगे तो आपको पैसा मिलेगा, वरना पैसा नहीं मिलेगा। अब क्या-क्या शर्तें थी वो देखनी है हमें। पहली शर्त, निजी क्षेत्र पर लगे प्रतिबंधों को हटाया जाए, कि जो निजी क्षेत्र हैं हमारे उन पर प्रतिबंध हटा दिए जाएं। कौन से प्रतिबंध लगा लगा रखे थे हमने? लाइसेंस के, कोटा, परमिट के, कुछ क्षेत्रों में आप उत्पादन कर ही नहीं सकते, बहुत सारे प्रतिबंध थे। तो इन दोनों संस्थाओं ने, कौन-कौन सी संस्था, आई बी आर डी और I M F, International Bank of Reconstruction and Development और <clears throat> जिसको हम वर्ल्ड बैंक बोलते हैं, और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इन दोनों संस्थाओं ने कहा कि भाई निजी क्षेत्र पर लगे प्रतिबंधों को हटा दिया जाए। दूसरी बात इन्होंने कही, बहुत से क्षेत्रों में सरकारी हस्तक्षेप कम हो जाए। सरकारी हस्तक्षेप कम होने का मतलब कि बहुत सारे क्षेत्र ऐसे थे कि जहां निजी क्षेत्र या तो आप या तो उत्पादन ही नहीं करेगा, करेगा तो हमसे पूछ के करेगा, उन पे सरकारी हस्तक्षेप कम हो, या लाइसेंस, कोटा, परमिट, इनमें कुछ कम किया जाए। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से प्रतिबंध हटा दिए जाएं। जो आयात प्रतिस्थापन नीति थी हमारी, प्रशुल्क बहुत सारे लगा रखे थे हमने कि वस्तुओं को हम आयात कम से कम करें, उन पे प्रतिबंध हटने चाहिए। इन शर्तों को अब भारत इसी स्थिति में बेटा जी मजबूर था।
क्यों? क्योंकि पैसा था नहीं, कर्ज बंद है, उसको पैसा बेचारे को लेना ही लेना है। जब पैसा लेना है तो कर्ज देने वाले की शर्तें मानना हमारी मजबूरी हो जाती है। तो हमने ये चीज़ें, और वैसे भी हम अपनी नीतियों पर चलते हुए घाटे में चल भी रहे, तो हमने सोचा कि शायद इससे कुछ ठीक हो। उस समय पूरे विश्व में ही ये एक आंदोलन सा चला हुआ था कि लिबरलाइजेशन हो, ग्लोबलाइजेशन हो, प्राइवेटाइजेशन हो। बहुत सारे देशों ने हमसे पहले पाकिस्तान ने भी कर लिया था, हमसे द इक्यानवे की बात कर रहा हूँ मैं, इक्यानवे से पहले ही पाकिस्तान में भी हो गया था, उससे भी दस बारह साल पहले चाइना भी इसी नीति पे चलता हुआ, उसने भी ये ये चीज़ें मान ली थी, ये चीज़ें खोल दी थी। तो चाइना की अर्थव्यवस्था में काफ़ी सुधार हुआ था, इसके कारण हमने इन चीज़ों को मान लिया। भारत ने इन शर्तों पर सहमति देकर, भारत ने क्या किया, शर्तों पे सहमति दे दी और एक नई नीति बनाई। नब्बे तक कौन सी नीति चल रही थी हमारी? आर्थिक नीति उन्नीस सौ छप्पन। अब एक नई आर्थिक नीति का निर्माण किया जिसको हम कहते हैं N E P, new economic policy. ये बनाई और इसकी घोषणा कर दी। ये एन ई पी मैंने आपने आपने शुरू में ही मैंने यहाँ बताया था कि सरकार ने इस वाली नीति को हम क्या कहते हैं, एन ई पी। तो सरकार ने एन ई पी नीति की घोषणा की, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई। अब ये इस चैप्टर में मुख्य रूप से हम पढ़ेंगे आर, नई आर्थिक नीति क्या है, कैसे काम होता है इसमें। तो नई आर्थिक नीति N E P, new economic policy कब लागू हुई बेटा? जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में। कब लागू हुई? जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू की गई। इस नीति का मुख्य उद्देश्य अर्थव्यवस्था को अधिक प्रतियोगी वातावरण पैदा करना था और आर्थिक सुधार करना था कि भाई जो आर्थिक स्थिति हमारी बिगड़ी हुई है वो उसमें आर्थिक सुधार हो जाए और अर्थव्यवस्था थोड़ी सी हमारी अधिक प्रतियोगी हो जाए। अधिक प्रतियोगी का भी आपको चलो यहीं समझा देता हूँ मैं। अधिक प्रतियोगी का मतलब है कि पहले हमने इस चीज़ को, हम टर्म को वहाँ से समझते हैं कि उन्नीस सौ छप्पन में हमने आयात प्रतिस्थापन नीति लगाई थी कि भाई हम अपने घरेलू उद्योगों का विकास करेंगे और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो वस्तुएं हैं उनको भारत आने में हम रोक लगाएंगे, प्रतिबंध लगाएंगे। प्रतिबंध किस रूप में? कोटा के रूप में, प्रशुल्क लगा देंगे, अर्थात उनको महंगी कर देंगे। मान लीजिए भारत की बनी हुई कोई घड़ी पाँच सौ रुपये में बिक रही है, विदेश में उससे अच्छी क्वालिटी की घड़ी चार सौ रुपये में बिक रही है, तो भारतीय कौन सी घड़ी खरीदेगा? विदेश वाली चार सौ। लेकिन उसको भारत आने में सरकार ने क्या किया जी, चार सौ रुपये की घड़ी है और पाँच सौ रुपये इस पर प्रशुल्क लगा दो।
अब भारत आने में कितने की पड़ गई वो? नौ सौ रुपये की। चार सौ चार सौ की घड़ी, पाँच सौ रुपये प्रशुल्क, नौ सौ रुपये। तो भारत के बाज़ार में उसकी कीमत कितनी होगी? नौ सौ रुपये। भारत घड़ी की, भारतीय घड़ी की कीमत कितनी है? चार सौ। अब भारतीय किसे खरीदेगा? भारतीय घड़ी को, जो चार सौ में मिल रही है वो अपेक्षाकृत सस्ती मिल रही है, गुणवत्ता से भी थोड़ा बहुत समझौता कर लेगा। तो इसको आयात प्रतिस्थापन नीति कहते हैं। इसको दूसरे शब्दों में आप कह सकते हैं, चार दशकों तक, पचास से नब्बे तक भारत ने घरेलू उद्योगों को संरक्षण दिया, उनको अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता से बचा लिया। अब क्या किया सरकार ने नई आर्थिक नीति में? घरेलू अर्थव्यवस्था के बाहरी बाजार, विदेशी बाजारों के लिए दरवाजे खोल दिए। आ जाओ भाई, बेचो। कैसे कैसे खोले वो अभी हम डिटेल पढ़ेंगे। अब भारत में जो चार सौ रुपये की घड़ी बन रही थी या पाँच सौ रुपये की घड़ी बन रही थी, उसके बराबर में दुकान पर विदेशी घड़ी भी रखी मिलेगी। अब भारत को उससे प्रतियोग, यदि भारत को अपनी घड़ी बेचनी है तो उससे प्रतियोगिता करनी पड़ेगी। तो इसको हम कहते हैं अधिक प्रतियोगी वातावरण पैदा कर दिया। <clears throat> इस आर्थिक नीति में दो तरह के उपाय किए गए। पहला स्थायित्वकारी उपाय, ये अल्पकालीन उपाय हैं बेटा जी, जो हमारी उस समय की समस्याएँ थी वो हल हो जाएँ उसके लिए स्थायित्वकारी उपाय किए गए। <clears throat> इन अल्पकालीन उपायों का उद्देश्य क्या था? विदेशी मुद्रा कोषों को पर्याप्त रखते हुए भुगतान संतुलन की कमियों को ठीक रखना। समझ गए? उस समय की मेन प्रॉब्लम क्या थी? विदेशी मुद्रा भंडार में कमी, इसीलिए तो ये झंझट खड़े हुए थे, विदेशी विनिमय कोष में कमी। तो पहले तो इस विदेशी विनिमय कोष को पूरा किया जाए, <clears throat> इनको पर्याप्त रखें <clears throat> और भुगतान संतुलन की कमियों को ठीक रखें। भुगतान संतुलन घाटा हमने पढ़ा था। बढ़ती कीमतों को नियंत्रण में रखकर मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना, जो ये भी हमने पढ़ी थी समस्या, मुद्रास्फीति, स्फीतिक दबाव जो टॉपिक पढ़ा था कि मुद्रास्फीति को नियंत्रित रखा जाए, महँगाई को बढ़ने से रोका जाए। ये दोनों उपाय स्थायित्वकारी उपाय थे, अल्पकालीन थे। दूसरा उपाय संरचनात्मक उपाय की बात करते हैं, यह दीर्घकालीन उपाय थे, लंबे समय तक जो लागू होंगे, लंबे समय में लागू होंगे। ये तो तुरंत ही लागू करने थे हमें। तो इनका उद्देश्य अर्थव्यवस्था की कार्य क्षमता में सुधार करना था, क्योंकि ज़्यादातर सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम घाटे में चल रहे थे, सरकारी तंत्र में भ्रष्टाचार का बोलबाला था, अकर्मण्यता का बोलबाला था। तो इन्होंने दीर्घकाल में क्या करना था कि अर्थव्यवस्था की कार्यक्षमता में सुधार करना था। विभिन्न क्षेत्रों में उदारता लाकर अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता को बढ़ाना था। उदारता का अर्थ है कि हम विदेशी सामानों को उदारता के साथ अपने देश में प्रवेश करने दें। तो विभिन्न क्षेत्रों में हम उदारता लाए और उस उदारता को लाने के लाकर अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता को बढ़ाना था। ये संरचनात्मक उपाय थे। इस नीति में तीन शब्द ऐसे हैं जो इस पूरी नीति के आधार स्तंभ हैं। पहला शब्द लिबरलाइजेशन। पहला शब्द है बेटा लिबरलाइजेशन, उदारीकरण। दूसरा शब्द निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन। तीसरा शब्द वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन। तो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, इन तीनों शब्दों को यदि हम एक साथ जोड़ दें तो वो कहलाता है एलपीजी शॉर्ट में कहें तो। एल से क्या हो गया? लिबरलाइजेशन, पी से प्राइवेटाइजेशन, जी से ग्लोबलाइजेशन। तो नई आर्थिक नीति के आधार स्तंभ हो गए एलपीजी। और 1956 की आर्थिक नीति के आधार थे एलपीक्यू या एलक्यूपी। ये आसान रहेगा आपको, कंफ्यूज नहीं होगे। Licence, quota, permit. तो 1956 में क्या अपनाया था? LQP, licence, quota, permit. उन्नीस सौ इक्यानवे में NEP में क्या अपनाया? एलपीजी, लाइसेंस, उस लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। यहाँ एल का मतलब है लाइसेंस 1956 में, यहाँ उन्नीस सौ इक्यानवे में एल का अर्थ हो गया लिबरलाइजेशन। यहाँ पी का मतलब 1956 में परमिट, यहाँ पी का अर्थ प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण। जी शब्द अलग अलग हैं, यहाँ क्यू था कोटा, यहाँ जी है ग्लोबलाइजेशन। ये तीनों शब्द क्या होते हैं इनके बारे में अब हम डिटेल से पढ़ेंगे, तीनों ढंग से पढ़ेंगे, समझेंगे। पहला शब्द उदारीकरण।
लिबरलाइजेशन। उदारीकरण का अर्थ है निजी क्षेत्र पर प्रवेश और समृद्धि के लिए लगाए गए नियंत्रणों में कमी और विनियमितीकरण से है। के उदार, उदार मीन्स थोड़ा सा दिल बड़ा कर लेना, थोड़ा सा लिबरल होके सोचना, है ना, कुछ थोड़ा सा सरकार, आप कह सकते हैं कि कुछ इनके प्रति विनम्र हो जाए निजी क्षेत्र के। तो इसको उदारीकरण का अर्थ क्या हो गया? निजी क्षेत्र पर प्रवेश और समृद्धि के लिए लगाए गए नियंत्रण। कौन कौन से नियंत्रण लगा रखे थे कि भाई बहुत सारे वस्तुओं और सेवाओं का तो तुम उत्पादन करोगे ही नहीं। कितनी सेवाएँ सरकार ने अपने लिए आरक्षित कर दी थी कि केवल सरकारी उद्यमी, कितनी वस्तुएँ, सत्रह वस्तुएँ ऐसी थी कि जिनको सरकार ने अपने लिए आरक्षित कर रखा था। ये आपने सेकंड चैप्टर में पढ़ा है। उन सत्रह वस्तुओं को सरकारी उद्योगों के लिए आरक्षित था कि अर्थात उनका उत्पादन केवल सरकारी उद्योग करेंगे, प्राइवेट उद्योग, प्राइवेट निजी क्षेत्र चाहे तो भी उन वस्तुओं का उत्पादन नहीं करेगा। उनके नियंत्रण में कमी कर दी, विनियमितीकरण कर दिया गया कि बिल्कुल रेगुलर नहीं रखेंगे, थोड़ा सा ढील दे देंगे। इसका उद्देश्य क्या था, क्यों किया? निजी क्षेत्र और बहुराष्ट्रीय कंपनियों को निवेश और विस्तार के लिए प्रोत्साहन देकर आर्थिक संभावनाओं को खोलना कि भाई विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियां, आगे हम इसके लिए एक शब्द इस्तेमाल करेंगे M N Cs, multinational companies. तो आगे से हम क्या पढ़ेंगे इसको, एम एन सीज। यदि आप एम एन सीज के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका अर्थ है बहुराष्ट्रीय कंपनियां, ऐसी कंपनियां जो एक से अधिक राष्ट्रों में, राष्ट्र में अपना काम करती हैं, चाहे वो भारतीय है चाहे वो विदेशी है। तो निजी क्षेत्र जो भारतीय प्राइवेट सेक्टर के लोग हैं, जो भारतीय उद्योगपति हैं, वो या बहुराष्ट्रीय कंपनियों को निवेश और विस्तार के वो विभिन्न वस्तुओं के उत्पादन के लिए भारत में पैसा लगा सकें, निवेश कर सकें, या जो उन्होंने पहले छोटा मोटा कंपनी चला रखी है उसको बड़ा कर सकें, विस्तार कर सकें। इसके कारण इनको प्रोत्साहन दिया जाएगा और इसके कारण आर्थिक संभावनाएँ बढ़ेंगी। आगे उदारीकरण का उद्देश्य था कार्यान्वयन की क्षमता को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहन देना, ठीक से अच्छे से कार्य हो, क्योंकि वहां हमने पढ़ा था प्रशासन ढीला हो गया था। क्या पॉइंट था वो? अकुशल प्रबंधन। तो इस कार्यान्वयन की क्षमता बढ़े, अच्छे से काम हो, तेजी से उत्पादन हो, इसके लिए प्रोत्साहन देना और अर्थव्यवस्था में प्रतियोगिता लाना। प्रतियोगिता का मतलब आप समझ गए कि विदेशी वस्तुओं के बराबर में हम अपना माल बेच सकें। कब बिकेगा? जब उनकी उनकी अपेक्षा कीमतें कम हो, गुणवत्ता भी अच्छी हो। यदि उनसे गुणवत्ता खराब है और कीमतें अधिक हैं तो निश्चित रूप से हमारा माल नहीं बिकेगा। और ये कब होगा? जब हम अपनी उत्पादन क्षमता में सुधार करेंगे, अच्छी टेक्नोलॉजी अपनाएँगे, अच्छी चीज़, अच्छी वस्तुएँ और सेवाएँ बाजार में देंगे। अब इस उदारीकरण के ये दोनों तो हो गए इसके उद्देश्य, ये और ये। इसके साथ साथ अब ये उदारीकरण का हमारा अर्थ हो गया कि उदारीकरण क्या होता है। अब इस उदारीकरण के अंतर्गत सरकार ने क्या-क्या आर्थिक सुधार किए, इसकी बात करेंगे। आर्थिक सुधारों में क्या किया? औद्योगिक लाइसेंस की कमी, औद्योगिक लाइसेंस में कमी कर दी गई। छप्पन की नीति में क्या पड़ा था कि कुछ उद्योग तो केवल सार्वजनिक सार्वजनिक क्षेत्र के लिए रहेंगे, कुछ उद्योग प्राइवेट सेक्टर के लिए रहेंगे, तीन सूची बनाई थी उसमें, और कुछ उद्योग सार्वजनिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर मिलकर उत्पादन कर सकेंगे। तो इस नई नीति में कुछ ही उद्योगों को छोड़कर, अब जो पहले सत्रह थे उन उद्योगों की संख्या कम कर दी, को छोड़कर अन्य सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस को समाप्त कर दिया गया। सत्रह उद्योग को छोड़कर बाकी जिसमें निजी क्षेत्र काम करना चाहता था उन्नीस सौ छप्पन की नीति में, उसमें भी क्या था, ऐसे नहीं कि कोई भी फैक्ट्री खोल ले, फैक्ट्री खोलने से पहले उसको लाइसेंस लेना पड़ता था कि जी मुझे फैक्ट्री खोलनी है, वो लाइसेंस भी सरकार सोच समझ के देती थी। इसके साथ साथ यदि किसी की फैक्ट्री पहले से चल रही है, वो उत्पाद को बढ़ाना चाहता है, अपना प्रोडक्शन बढ़ाना चाहता है या विविधीकरण करना चाहता है, उसी तरह के दूसरे उत्पाद बनाना चाहता है, तब भी लाइसेंस लेना पड़ता था। तो अब इन्होंने क्या किया कि इन कुछ उद्योग जैसे शराब, सुरक्षा उपकरण, सुरक्षा उपकरण समझते हो क्या होते हैं, मिलिट्री से संबंधित वस्तुएं बनाना, हथगोले, एटम बम, बंदूक, औद्योगिक विस्फोटक जो विस्फोट से संबंधित वस्तुएं हैं, उन वस्तुओं को बनाना, इन चीज़ों को छोड़कर अन्य सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस को समाप्त कर दिया गया, फ्री कर दिया गया। कोई भी नई फर्म खोल लो, कुछ चीज़ें ये उत्पादन नहीं करोगे और चाहे जितना उत्पादन करो, चाहे जैसे करो। अर्थात नई फर्मों को स्थापित करने और वर्तमान इकाई का विस्तार करने या विविधीकरण करने के लिए कोई लाइसेंस आवश्यक नहीं था। समझ गए बात? कोई नई फर्म, कोई कोई भी निजी क्षेत्र का व्यक्ति, कोई उद्योगपति नया उद्योग लगाना चाहता है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, लगा ले। वर्तमान इकाई में और उत्पादन बढ़ाना चाहता है, कोई दिक्कत नहीं भाई, बढ़ा ले। विविधीकरण बंद करना चाहता है, उसी से मिलते जुलते और सामान, नई डिजाइन, नई चीज़ों को बनाना चाहता है, बना ले, कोई दिक्कत नहीं है, कोई लाइसेंस जरूरत नहीं है, सरकार से पूछने की आवश्यकता नहीं है।
दूसरा जो आर्थिक सुधार किया, ये उदारीकरण के अंतर्गत आर्थिक सुधार पढ़ रहे हैं बेटा जी हम। दूसरा आर्थिक सुधार किया, सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका में कमी। 1956 में 17 उद्योग केवल सार्वजनिक क्षेत्र की वस्तुएँ उत्पादन, सार्वजनिक क्षेत्र इन वस्तुओं का उत्पादन कर, कर सकता था। अब इन्होंने 17 से घटाकर कर दी तीन, केवल तीन छोड़ी। तीन में भी कौन कौन सी? सुरक्षा उपकरण, परमाणु ऊर्जा और रेलवे। रेलवे बेटा आज भी प्राइवेट नहीं चला सकते आप, ये नहीं कि अपनी लाइन बिछा ली, अपनी रेल बना लीजिए, मेरी तो प्राइवेट है, रेल चलाएगी सरकार ही। परमाणु ऊर्जा जिससे बिजली बनती है वो वाला प्रोग्राम है ये। तो दो तीन क्षेत्रों को छोड़कर बाकी सब में सत्रह से घटाकर तीन कर दिए और तीन क्षेत्रों को छोड़कर बाकी सब में सार्वजनिक क्षेत्र काम लगभग नहीं करेगा, आवश्यकता होगी तो ही करेगा, नहीं तो निजी क्षेत्र काम करेगा। अर्थात सार्वजनिक क्षेत्र की जो मुख्य भूमिका थी अब सहायक की भूमिका कर दी गई। लघु उद्योग का, लघु उद्योगों का अनारक्षण। 1956 की नीति में हमने पढ़ा था कि लघु उद्योग थे। लघु उद्योग छोटे उद्योग होते हैं जो लग उस समय छप्पन में डिसाइड किया था, जिनकी निवेश लागत पाँच लाख रुपए, अर्थात जो पाँच लाख रुपए से कम में शुरू हो जाते हैं वो सब लघु उद्योग थे। उनके लिए कुछ वस्तुएँ आरक्षित भी कर दी थी कि भाई इन वस्तुओं को केवल लघु उद्योग ही करेगा, दीर्घ उद्योग इन वस्तुओं का उत्पादन नहीं करेगा, क्योंकि दीर्घ उद्योग में हो सकता है अच्छी टेक्नोलॉजी हो, वो अच्छी वस्तुएँ बना दें तो लघु उद्योग की वस्तुएँ नहीं बिकेंगी। तो लघु उद्योग को एक तरह से संरक्षण दिया गया था, उनके लिए कुछ वस्तुओं का आरक्षण कर दिया गया था। तो लघु उद्योग द्वारा उत्पादित बहुत सी वस्तुओं को अब अनारक्षित कर दिया गया। नहीं जी, अब लघु उद्योग ही नहीं, कोई भी उद्योग अपना उत्पादन कर सकता है, कोई ऐसी वस्तु नहीं छोड़ी कि भाई इसे तो लघु उद्योग ही करेंगे। और लघु उद्योग जो पाँच लाख या पाँच लाख से कम में निवेश था उनको लघु उद्योग कहते थे, वो वो निवेश सीमा बढ़ाकर एक करोड़ कर दी गई। लघु उद्योग की भी निवेश सीमा बढ़ाकर पाँच लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी गई? एक करोड़ रुपए। तो ये तो हुए औद्योगिक क्षेत्र में सुधार। अब बात करेंगे कि वित्तीय क्षेत्र में क्या-क्या सुधार हुए। आप कह सकते हैं उदारीकरण के अंतर्गत ए पॉइंट हो गया आर्थिक सुधारों में औद्योगिक क्षेत्र में सुधार, बी पॉइंट हुआ हमारा बेटा वित्तीय क्षेत्र में सुधार। ए पॉइंट औद्योगिक क्षेत्र में, औद्योगिक क्षेत्र में सुधार में तीन पॉइंट पड़े हमने, औद्योगिक लाइसेंस में कमी, सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका में कमी, लघु उद्योगों का आरक्षण। अब वित्तीय क्षेत्र में सुधार की बात करें तो वित्तीय क्षेत्र में वित्तीय मीन्स पैसे से संबंधित मामला जो है, रिजर्व बैंक जानते हो? R B I, reserve bank of India, ये भारत का केंद्रीय बैंक है। इसके क्या कार्य हैं ये सब अभी हम दूसरे वाले किताब में पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, पूरा चैप्टर है। फिलहाल हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि वित्तीय क्षेत्र, पैसे से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं, इनको नियमन रिजर्व बैंक करता था। नियमन मीन्स एक तरह की आप कह सकते हैं कंट्रोल। क्या करता था? कंट्रोल। इस कंट्रोल का दायित्व था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। रिजर्व बैंक विभिन्न नियमों के माध्यम से बैंकों व अन्य वित्तीय संस्थाओं के कार्यों का नियमन करता था, इनको कंट्रोल करता था। रेगुलेट, नियमन का सही शब्द है रेगुलेट। रेगुलेटर जानते हो? पंखे की स्पीड कम या ज़्यादा करने के लिए जो होता है, अर्थात वो बिजली को कंट्रोल करता है। जब हमें पंखे की स्पीड कम करनी होती है, रेगुलेटर को कम कर देते हैं, अर्थात कम बिजली भेजेगा, जिससे पंखा धीरे धीरे घूमेगा। स्पीड बढ़ानी है, वहाँ वो रेगुलेटर को हम आगे बढ़ा देते हैं, तीन चार पाँच नंबर तक ले जाते हैं। जितनी पंखे में बिजली ज़्यादा जाएगी उतना ही तेज़ी से काम करेगा, ज़्यादा हवा देगा। तो रेगुलेट शब्द वहाँ से लिया गया है, रेगुलेटर से। और कंट्रोलर आपको समझने के लिए कि हम कह सकते हैं कि चीज़ों को कंट्रोल कर रहा था। रेगुलेटर भी तो पंखे में कितनी बिजली जाएगी, कितना तेज चलेगा, इसको कंट्रोल ही कर रहा है, तो मोटे रूप में आप कंट्रोल कह सकते हैं। रिजर्व बैंक क्या कैसे कैसे रेगुलेट करता था इन्हें? रिजर्व बैंक तय करता था कोई बैंक अपने पास कितनी मुद्रा जमा रख सकता है। आप जो बैंक में पैसा जमा कराते हैं, इस बैंक बैंक इस पैसे में से कुछ पैसा अपने पास रखता है कि भाई कल को लेने आ जाए तो हम उसे दे सकें, बाकी पैसा लोन के रूप में बांट देता है, ऋण के रूप में लोगों को बांट देता है, जिससे इसको ब्याज ब्याज मिलता है। उसी ब्याज से बैंक आपको ब्याज देता है, आपका जो पैसा जमा है उसी पैसे से, उसी ब्याज से बैंक अपने कर्मचारियों की तनख्वाह देता है, अन्य खर्चे पूरे करता है। तो वो कितना पैसा अपने पास रखेगा और उसमें से जो आपने सौ रुपये जमा करवाए हैं उस सौ रुपये में से कितना बैंक के पास रहना चाहिए, कितना पैसा वो लोन दे सकता है, ये कौन ये कौन बताता था? रिजर्व बैंक। रिजर्व बैंक ही ब्याज की दरों को नियत करता था। जो लोन देना है, जो पैसा जमा हो रहा है उस पर आपको ब्याज मिलना है, वो सारा कितने परसेंट होगा, कितने परसेंट पे आप लोन दोगे, कितने परसेंट सेविंग बैंक अकाउंट में आप पैसा लोगों को दोगे, इन सबको कंट्रोल करता था रिजर्व बैंक।
विभिन्न क्षेत्रों को उधार देने की प्रकृति आदि भी यही तय करता था, किस क्षेत्र को उधार देना है, किस क्षेत्र को उधार नहीं देना है, ये भी यही तय करेगा। परंतु नई आर्थिक नीति में क्या हुआ, चेंज हो गई, क्योंकि अर्थव्यवस्था में उदारीकरण लाना था, <clears throat> है ना। तो उदारीकरण मीन्स थोड़ा सा ढीला करना था। इसके लिए क्या किया कि रिजर्व बैंक की भूमिका को नियामक की भूमिका से सुविधा प्रदायक कर दी गई। अब रिजर्व बैंक रेगुलेटर नहीं रहेगा, कंट्रोल नहीं करेगा, सलाह दे सकता है, बैंकों को सुविधा दे सकता है। तो सुविधाएँ देगा, सलाह देगा, कंट्रोल नहीं करेगा, जबरदस्ती नियम बनाकर उन पे थोपेगा नहीं। लास्ट में फाइनल डिसीजन, आखिरी मर्जी किसकी रहेगी? बैंक की। वो सलाह दे सकता है कि भाई नौ परसेंट पे लोन दे दो, ये बैंक की मर्जी है, वो आठ पे दे या दस पे दे। तो ये फैसिलिटेटर हो गए, सुविधा प्रदायक हो गए, बैंक अच्छे से काम करता रहे, उसके लिए बैंकों को सुविधा देना काम रह गया, जिसके परिणाम स्वरूप इसका परिणाम क्या हुआ, वित्तीय क्षेत्रों को आरबीआई की सलाह किए बगैर बहुत से मामलों में निर्णय लेने की अनुमति दे दी गई। सलाह भी मत लो, वैसे ही काम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। निजी बैंकों की स्थापना का मार्ग खोल दिया गया। पहले बैंक सारे सरकारी होते थे, नहीं जी, निजी बैंक भी खोल सकते हो। और निजी भी कौन कौन? भारत का कोई उद्योगपति निजी क्षेत्र का आदमी खोल ले या विदेश का कोई आके खोल ले, जिसमें भारतीय और विदेशी दोनों बैंक खुल सकते थे। अब खुले हुए हैं विदेशी बैंक, आईसी आईसीआई, एचएसबीसी, ये दोनों विदेशी बैंक हैं। बैंकों को नई शाखाएँ, वहाँ हमने पढ़ा था कोई बैंक नई शाखाएँ खोलना चाहता है तो उसको रिजर्व बैंक से अनुमति लेनी होगी, लेकिन अब वो भी हटा दिया। बैंकों को नई शाखाएँ आरबीआई की अनुमति के बगैर खोलने की स्वतंत्रता दे गई, दे दी गई। केवल कुछ शर्तें लगा दी गई, भाई ये शर्त पूरी कर रहे हो चाहे जितनी शाखाएँ खोल लो, लेकिन ये शर्त पूरी होनी चाहिए। बैंकों में विदेशी निवेश की सीमा बढ़ाकर इक्यावन प्रतिशत कर दिया गया। इक्यावन प्रतिशत का मतलब समझते हो? किसी फैक्ट्री में शेयर होते हैं, यदि किसी फैक्ट्री के इक्यावन प्रतिशत, पचास प्रतिशत से अधिक शेयर मेरे पास हैं तो उस फैक्ट्री का मैनेजमेंट, उसका प्रबंधन मेरा हो जाएगा, भले वो फैक्ट्री किसी की भी सही। तो इक्यावन परसेंट का अर्थ है कि मालिकाना हक मिल जाएगा। तो विदेशी निवेश भी इक्यावन प्रतिशत तक कर सकता है, अर्थात निवेश के माध्यम से बहुत सारी चीज़ों के वो मालिकाना हक प्राप्त कर सकता है। विदेशी संस्थागत निवेश <clears throat> जैसे banker, mutual fund, pension fund आदि वित्तीय बाजार में निवेश करने की अनुमति दे दी गई। विदेशी संस्थागत निवेश, इसको बोलते हैं हम फॉरेन Institutional investment F I I. फिलहाल इतना ही समझ लो, आगे डिटेल मैक्रो Economics में सारी चीज़ें हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा उस समय। एफ आई आई जैसे banker, mutual fund, pension fund को वित्तीय बाजार में निवेश करने की अनुमति दे दी गई। ये था हमारा बी पार्ट, वित्तीय क्षेत्रों के सुधार। अब बात करें इसका सी बिंदु, कर सुधार। कुछ करों में सुधार किए गए। ये तीनों सुधार कौन में पढ़ रहे हैं? उदारीकरण के अंतर्गत। उन्नीस सौ इक्यानवे से आय तथा निगम करों में कम कमी की गई। कॉरपोरेट टैक्स बोलते हैं बेटा इसको। ये आय कर, इनकम टैक्स, इनमें कमी कर दी गई, जिससे चोरी ना करें लोग, टैक्स को छिपाएं ना, ज़्यादा लोग टैक्स दे दें। वस्तुओं और सेवाओं के लिए अप्रत्यक्ष करों में पर्याप्त सुधार किए गए। बहुत सारे टैक्स कम किए गए या टैक्स भरने की विधि आसान कर दी गई, प्रक्रिया सरल कर दी गई, बहुत सारे सुधार किए गए। और ये तो अब सुधार होते होते सारे टैक्स खत्म करके अप्रत्यक्ष कर में एक टैक्स छोड़ा है, सब टैक्स सम्मिलित करके एक नया नाम दे दिया, जीएसटी। इसी चैप्टर में हम आगे डिटेल पढ़ेंगे भी इसकी, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। <clears throat> करदाताओं के लिए कर देने की प्रक्रिया को सरल बना दिया गया। पहले सीए चाहिए था, बहुत लंबा प्रोसेस था, ये फॉर्म भरो, ये ऐसे करो वैसे करो। अब थोड़ी प्रक्रिया सरल कर दी गई, आसानी से कोई करदाता यदि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड उसकी इनकम नहीं है तो आसानी से अपने आप कैलकुलेट करके अपना कर दे सके। देन डी पार्ट इज विदेशी विनिमय सुधार, फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स। भुगतान संतुलन के संकट से निपटने के लिए, भुगतान संतुलन का संकट आया था, हमने ऊपर पढ़ा था, सरकार ने रुपए का अवमूल्यन कर दिया। रुपया मीन्स भारतीय मुद्रा, भारतीय मुद्रा का अवमूल्यन कर दिया। क्या होता है बेटा अवमूल्यन? अवमूल्यन से अभिप्राय सरकार द्वारा विदेशी मुद्रा के सापेक्ष घरेलू घरेलू मुद्रा के मूल्य में कमी करने से होता है। अर्थात अवमूल्यन का मतलब हो गया, एक एग्जाम्पल लेते हैं हम इसका। मान लीजिए आज एक डॉलर की कीमत सत्तर रुपये है। अब सरकार एक डॉलर अपनी मुद्रा का, रुपए का अवमूल्यन कर देती है और एक डॉलर की कीमत अस्सी रुपये कर देती है।
इसको हम कहेंगे अवमूल्यन। घरेलू मुद्रा के मूल्य में कमी हो गई। और डिटेल में समझ लीजिए, चलो। ये उन्नीस सौ इक्यानवे में लगभग 20 प्रतिशत कर दिया गया, जिससे विदेशी मुद्रा के आगमन में वृद्धि हुई। विदेशी मुद्रा ज़्यादा मिली। क्यों मिली? क्योंकि हमारे आयात कम हुए और निर्यात बढ़ गए। अवमूल्यन करने से मुद्रा का आयात कम होते हैं, निर्यात बढ़ते हैं। क्यों होता है ऐसा? एक छोटे से एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। ये भी मैक्रो Economics में पूरा डिटेल पढ़ेंगे कि अवमूल्यन क्या होता है बेटा। डॉलर की कीमत जो पहले सत्तर रुपये थी, सत्तर के बजाय अस्सी हो गई। ये हमारी मुद्रा का, रुपए का अवमूल्यन हुआ और इसका अधिमूल्यन हुआ है डॉलर का। तो डॉलर से हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब किससे है? रुपए से है, क्योंकि हमारी मुद्रा रुपया है, इसका अवमूल्यन हो गया। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए अमेरिका में कोई दाल एक डॉलर पर केजी है, एक डॉलर पर केजी। भारत वाले उस, भारत में कोई उपभोक्ता उस दाल को खरीदना चाहता है तो कैसे खरीदेगा भाई? पहले एक्सचेंज मार्केट में जाएगा, क्योंकि उसके मेरे पास तो रुपए हैं, मैं खरीदना चाहता हूँ। तो मैं एक्सचेंज मार्केट जाऊँगा, पैसे रुपए लेके जाऊँगा, वहाँ से रुपए दूँगा, डॉलर लेऊँगा, वो डॉलर अमेरिकन व्यक्ति को दूँगा, उससे एक किलो दाल ले लूँगा। तो कितने पैसे लेके जाऊँ भाई मैं एक्सचेंज मार्केट में? सत्तर रुपये। इसी स्थिति में, ए स्थिति में कितने रुपए लेके जाऊँ मैं? सत्तर। सत्तर रुपये ले जाऊँ एक्सचेंज मार्केट में, एक्सचेंज मार्केट वाला सत्तर रुपये मुझसे ले लेगा, एक डॉलर दे देगा, एक डॉलर मैं इस दुकानदार को दूँगा, एक किलो दाल खरीद के अपने घर ले आऊँगा। क्लियर बात? अब बात करते हैं अगले साल या अवमूल्यन कर दिया एक महीने बाद ही और डॉलर की कीमत हो गई अस्सी रुपये। अब मैं उस दुकानदार से पूछता हूँ जो अमेरिका में बैठा है, भाई दाल क्या क्या रेट है? वो कहेगा जी एक डॉलर पर केजी। उसने कोई रेट में चेंज नहीं किया। अब मैं एक डॉलर के लिए कितने पैसे देने पड़ेंगे मुझे? अस्सी रुपये। मैं एक्सचेंज मार्केट में जाऊंगा, मैं कहूँगा भाई एक डॉलर दे दे, मैं उसे सत्तर रुपये दूंगा, वो नहीं देगा। वो कहेगा जी अस्सी रुपये दो, आपकी मुद्रा का अवमूल्यन हो गया। वो अस्सी, मुझे अस्सी रुपये देने पड़ेंगे, एक डॉलर मिलेगा, एक डॉलर से फिर एक किलो दाल खरीद लूँगा। अब अमेरिका में तो वही एक किलो दाल का एक ही डॉलर रहा, इस कंडीशन में भी, ए कंडीशन में भी, बी कंडीशन में भी। लेकिन मेरे लिए क्या हुआ कि पहले जो दाल सत्तर रुपये किलो मिल रही थी मुझे, मुझे तो सत्तर रुपये किलो पड़ रही थी, अब कितने रुपए किलो पड़ गई? अस्सी रुपये किलो।
अब जब महँगी होगी अमेरिकन दाल, अब मैं दाल अमेरिका से ना मंगवा के भारत में तलाश करूँगा, भाई कहीं पिछहत्तर ही मिल जाए। पहले यदि भारतीय बाजार में पिछहत्तर रुपये किलो थी तो मैं खरीदता नहीं खरीदता, क्योंकि मुझे अमेरिका से कितनी मिल रही थी, सत्तर। अब क्या स्थिति आ गई, भारत में पिछहत्तर और अमेरिका से अस्सी, तो अब मुझे भारत की खरीदने में फ़ायदा रहेगा। तो इसका मतलब मैं क्या करूँगा, आगे से अब अमेरिका से दाल मंगवाना बंद कर दूँगा। अर्थात क्या हो गया, आयात कम हो गए। अमेरिका से दाल मंगवाने की स्थिति क्या थी, आयात की स्थिति थी, तो अर्थात आयात कम हो गए। मेरे जैसे लोग सब लोग ऐसे हो गए तो आयात कम हो जाएँगे। अब निर्यात की बात करें, इसी कंडीशन में मान लीजिए भारत में दाल थी पिछहत्तर रुपये किलो, पहले कोई अमेरिकन व्यक्ति था, वो एक डॉलर लेके आता, वो रुपए कन्वर्ट कराता, कितने रुपए मिलते, सत्तर रुपए मिलते, वो दाल खरीदता, एक किलो दाल नहीं मिलती ना, क्योंकि दाल की कीमत कितनी है, पिछहत्तर रुपये किलो। तो वो अमेरिकन एक किलो से कम दाल लेके जाएगा, उसको एक किलो से कम दाल मिलेगी। और यदि अमेरिका के मार्केट में दाल का रेट वही एक डॉलर पर केजी है, वहाँ एक किलो ही मिल जाएगी एक डॉलर में, तो अमेरिकन नहीं खरीदेगा। क्यों? क्योंकि भारत से ले जाता है तो उसको एक डॉलर में एक किलो से कम मिलती है, अमेरिका में एक किलो मिल जाती है, तो वो अमेरिकन दाल खरीदेगा। अब बात करें दूसरी स्थिति में, वो एक डॉलर से अस्सी रुपये उसको मिलेंगे, दाल वही पिछहत्तर रुपये किलो है, अब एक किलो से ज़्यादा दाल खरीद पाएगा। अस्सी रुपये में तो एक किलो से ज़्यादा दाल आएगी ना पिछहत्तर रुपये किलो के हिसाब से। अब और अमेरिका में खरीदे तो एक किलो ही मिलेगी। भारत से एक, भारत में अब उसको नई स्थिति में एक किलो से ज़्यादा मिल रही है तो वो भारत से मंगाना शुरू कर देगा। भारत से अमेरिका यदि दाल जा रही है तो वो स्थिति कहलाएगी निर्यात की। तो अर्थात अवमूल्यन या मूल्यह्रास, अभी आगे टर्म पर मूल्यह्रास कहने लगे आजकल इस टर्म को, अवमूल्यन और मूल्यह्रास में थोड़ा सा अंतर है, लेकिन वो अभी डिटेल बाद में पढ़ेंगे। तो अवमूल्यन के कारण आयात कम हो जाते हैं और निर्यात बढ़ जाते हैं। आयात तो क्या हुए बेटा जी, कम हो गए, और निर्यात क्या हुए, बढ़ गए। इतना आप समझ गए होंगे। देन आगे बात करते हैं। सरकार ने मूल्य को अपने नियंत्रण से मुक्त कर दिया। अब मूल्य को उसने, अब सरकार मूल्य निर्धारित नहीं करेगी मुद्रा का, उसको कौन निर्धारित करेगा, अंतर्राष्ट्रीय विनिमय बाजार। बाजार अपने आप डिसाइड करेगा कितने एक डॉलर कितने रुपए में मिलेगा। और ये बाजार कैसे डिसाइड करता है, मांग और पूर्ति। जैसे बाजार में टमाटर का भाव डिसाइड होता है, कितनी मांग है कितनी पूर्ति है, मांग ज़्यादा है पूर्ति कम है तो रेट बढ़ जाते हैं, पूर्ति ज़्यादा है, मांग कम है तो रेट कम हो जाते हैं। तो इसलिए आजकल डॉलर और रुपए का एक्सचेंज रेट हर घंटे हर समय बदलता रहता है एक्सचेंज मार्केट में। क्यों बदलता रहता है? क्योंकि मांग और पूर्ति बदलती रहती है। <clears throat> नेक्स्ट, व्यापार और निवेश की नीति में सुधार। नई आर्थिक नीति में आयातों तथा निर्यातों पर प्रतिबंध बहुत कम कर दिए गए। कोई वस्तु मंगवाएं, बहुत ज़्यादा प्रतिबंध नहीं है। देश से बाहर भेजें, बहुत ज़्यादा प्रतिबंध नहीं है। निर्यात शुल्क तो हटा ही लिए गए, कोई निर्यात शुल्क नहीं लगेगा। आयात शुल्क कम कर दिए गए। आयात शुल्क जो आयात कर रहे हैं उस पर टैक्स लगता है, निर्यात शुल्क जो वस्तुएं बाहर भेज रहे हैं उस पर टैक्स लगता है। कुछ उत्पादों को छोड़कर आयात लाइसेंस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया। लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है यदि वस्तुएं आयात कर रहे हैं। कोटा भी खत्म कर दिया गया, जिससे बेहतर कीमतों पर कच्चा माल आयात करने में आसानी हुई। इसके बाद बात करेंगे निजीकरण की नेक्स्ट लेक्चर में। तो फिलहाल आज हमने बात करी किस किस चीज़ की बात करी बेटा, एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। पहली बात करी हमने, यहाँ से शुरू किया था कि चैप्टर टू उन्नीस सौ इक्यानवे से आर्थिक सुधार, नई आर्थिक नीति की बात करी जिसमें NEP की बात करी, क्या आवश्यकता पड़ गई <clears throat> उन्नीस सौ इक्यानवे तक आते आते भारत को क्या आवश्यकता पड़ गई कि नई आर्थिक नीति लानी पड़ी। उसमें सार्वजनिक क्षेत्रों का खराब प्रदर्शन, भुगतान संतुलन में घाटा, स्फीतिक दबाव, विदेशी विनिमय कोषों में कमी, ऋणों का भारी बोझ, अकुशल प्रबंधन, इन सारे कारणों के कारण नई आर्थिक नीति को लाना पड़ा। फिर बात करी हमने दो संस्थाओं की, IBRD और जिसको वर्ल्ड बैंक कहते हैं, और दूसरी संस्था IMRF। इन्होंने भारत को लोन देने के लिए क्या-क्या कंडीशंस लगाई, तीनों कंडीशन पढ़ी। इसके बाद नई आर्थिक नीति की बात करी जो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू हुई, इसके क्या उद्देश्य थे, उपाय, दो उपाय पढ़ाए पढ़े, स्थायित्वकारी उपाय, संरचनात्मक उपाय। इसके बाद आर्थिक नीति के तीन स्तंभ पढ़े, LPG, उदारीकरण, निजीकरण, प्राइवेटाइज, ग्लोबलाइजेशन, सॉरी हाँ, उदारीकरण या लिबरलाइजेशन, निजीकरण या प्राइवेटाइजेशन, वैश्वीकरण या ग्लोबलाइजेशन। इसमें हमने फिर उदारीकरण पहले लिया, इसके बारे में डिटेल पढ़ी, उदारीकरण का अर्थ पढ़ा, उदारीकरण के उद्देश्य पढ़े, है ना, ये और ये दो उद्देश्य पढ़े। फिर उदारीकरण में क्या-क्या सुधार किए गए, ए पहला सुधार औद्योगिक क्षेत्र में सुधार क्या-क्या हुए, इसके तीन पॉइंट पढ़े। फिर वित्तीय क्षेत्र में क्या-क्या सुधार हुए, इसके बारे में पढ़ा। इसके बाद हमने कर सुधार क्या-क्या हुए, इसके बारे में पढ़ा। इसके बाद विदेशी विनिमय सुधार क्या-क्या किए गए, इस बारे में पढ़ा। तो इस तरह से हमने अभी तक उदारीकरण तक बात पढ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी चैप्टर का जो होगा नेक्स्ट लेक्चर, वो निजीकरण, हैं? उदारीकरण, लिबरलाइजेशन, एलपीजी था ना, तो एल के बारे में पढ़ लिया, पी और जी, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, इन दोनों के बारे में नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे। आपका दिन शुभ हो। आपने मेरी बातों को ध्यान से सुना, उम्मीद है आपको ठीक से समझ आई होंगी। Thank you. आपको अच्छे से पढ़ाई आपकी चलती रहे, इसके लिए शुभ।